ओके दोस्तों, तो मैं आप लोगों को अपनी रियल इन्वेस्टमेंट दिखाने लगा हूँ क्रिप्टो के अंदर और कौन से कॉइन्स मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। तो without wasting much of your time let's start. Okay guys, तो अब हम आ चुके हैं कॉइन मार्केट कैप के ऊपर और यहाँ मैं आपको कुछ और एक इंटरेस्टिंग चीज़ पहले बताना चाहता हूँ, उसके बाद मैं आपको अपने बाइनेंस के अंदर का पोर्टफोलियो भी दिखाऊंगा रियल टाइम पे। तो जहाँ तक आप देख पा रहे हो, कुछ हफ्तों से अब ये हो रहा है कि बिटकॉइन जो है हमेशा 47 से लेके 48 के बीच में इधर उधर घूमी जा रहा है और उसके बिहाफ पे जो मार्केट है वो प्लस माइनस टेन परसेंट होती जा रही है। अगर मैं लास्ट सेवन डेज अगर आपको दिखाऊं तो एज you can see थोड़ा सा नीचे जाता है 46, फिर उसके बाद से रेजिस्टेंस मिलता है, उसके बाद फिर वो वापस जाता है 47, 48 तक और ये चीज़ चलती रह रही है। अब इसके आगे बियर मार्केट आएगी या बुल मार्केट आएगी, एक्चुअली सही बताऊँ तो किसी को नहीं मालूम। जहाँ तक सब लोग बात कर रहे हैं इस बारे में, फिफ्टी परसेंट जनता ये बोल रही है कि नहीं ये थोड़ी देर के लिए रेजिस्टेंस है, इसके बाद एक बुल रन आने वाला है। कई लोग बोलते हैं नहीं ये बियर मार्केट आने वाली है एटसेट्रा, या हम पहले से ही बियर मार्केट के अंदर हैं, नो वन नोज। और असल बात है किसी को नहीं मालूम ही नहीं है। उसके अलावा इथीरियम जो है आप देख पाओगे, इथीरियम के साथ भी यही सेम ड्रामा है, 37 से लेके 39 या कभी 4000 टच करता है एंड यही ऊपर नीचे हो रहा है। लेकिन जो इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही है वो हो रही है यहाँ पे एवैक्स या एवलांचे और लूना के बीच में। अगर आपने देखा होगा सिर्फ ये दो मुझे ऐसे कॉइन्स लगे हैं जो कि रिसेंटली जबकि पूरी मार्केट जब डिप करी थी इन कॉइन्स ने अच्छा खासा परफॉर्म किया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, लास्ट एक महीने का देखते हैं इसका, आप देख पाओगे कि यहाँ से ये 89 से it is actually again going back to 114। अब मैं वापस अगर लूना पे जाऊँ एंड लूना, अब I have a friend जो लूना के ऊपर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। Again I am still a very very new guy to crypto and I am learning it and but he is very very confident कि हाँ ये Luna is going to be a game changer. अब आप देख पाओगे कि लास्ट एक महीने के अंदर 40 से लेके ऑलमोस्ट 100% तक का जंप मिल चुका है। 73 पे है, अ, अगर एक महीने का मैं देखूँ तो हाईएस्ट 78 तक गया था। That means कि ऑलमोस्ट 100%, 37 से लेके ले, लेके चलूँ तो डेफिनेटली 100% से ऊपर अभी तक ये लूना जा चुका है। तो I am very positive also on Luna. Maybe शायद मैं कुछ दिनों में इसके ऊपर इन्वेस्ट करूँगा। और मैंने एक्चुअली बिड भी कर रखी है कि ये थोड़ा सा नीचे आएगा तो लूना तो मैं इसके ऊपर बिड कर दूंगा। इसके अलावा आप नीचे देख पाओगे पॉलका डॉट इस समय 25 पे ज-, जा रहा है, जबकि इसका हाईएस्ट जो था 52 के आसपास था। Doge and Shiba you know just ignore. Polygon is again 1.5 से बहुत अच्छे, मतलब जिन लोगों ने 1.5 पे बाई किया है that's definitely वो एक बहुत अच्छे प्रॉफिट पे बैठे हुए हैं इस वक्त, क्योंकि अगर मैं एक महीने का दिखाऊं तो आप देख पाओगे कि 1.5 पे था और 2.57 which is amazing. जिन लोगों ने भी डिप पे बाई किया है like they are fortunate. और इसके बाद अगर हम जाएँ नीचे तो there are lot of coins जो कि जिनमें पोटेंशियल है, जिसमें से सबसे ज़्यादा मेरी जो नज़र है वो है फैंटम पे। तो ये रहा हमारा फैंटम। मैंने फैंटम होल्ड कर रखा है थोड़ा सा, मैं अभी आपको दिखाऊंगा अभी कि कितना मैंने होल्ड कर रखा है फैंटम को, और इसके अलावा और कौन से कॉइन्स हैं जो मैं होल्ड करके चल रहा हूँ। I am still learning, I am learning from the pros in this game, I am learning from my friends. जहाँ से मुझे मिल सकती है हेल्प मैं वहाँ से ले रहा हूँ, और I thought कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, इस वजह से मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पसंद आए तो बता देना, ना पसंद आए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम नीचे जाएँ तो यहाँ पे कुछ ऐसे कॉइन्स हैं, कहाँ गए कहाँ गए कहाँ गए, अच्छा ऊपर है वो। सो, मैंने कुछ गाला भी होल्ड कर रखा है, इसके अलावा डिसेंट्रलैंड। तो मैं आपको दिखा देता हूँ अपना बाइनेंस का वॉलेट। तो अभी अगर आप मेरा बाइनेंस का वॉलेट देखोगे तो तेरह सौ, एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ, इसकी अभी जो करंट वैल्यू चल रही है वो thirteen hundred and eighty two चल रही है। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आपको पता चल जाएगा कि मैंने कौन कौन से कॉइन्स होल्ड कर रखे हैं। सो मैंने एक इथीरियम होल्ड कर रखा है जिसकी वैल्यू इस समय सिक्स थर्टी वन डॉलर्स है। इसके अलावा फैंटम जैसे मैंने कहा था तो मेरे पास वन एटी सेवन यूनिट्स हैं अभी फैंटम के, जो कि टू हंड्रेड सेवेंटी जिसकी वैल्यू है। और इसके अलावा मैंने थोड़ा सा यूएसडीटी होल्ड करके रखा हुआ है because मैंने एक फैंटम के ऊपर बाय लगा रखा है, अगर नीचे आएगा प्राइस तो बेसिकली उसे ले लेंगे। इसके अलावा I have bought some super farm. तो जिन लोगों को नहीं मालूम सुपर फार्म, मैं आप लोगों को सुपर फार्म दिखा देता हूँ। सुपर फार्म में I am not playing a big game. मुझे मालूम है कि मुझे तीस चालीस परसेंट का ही लेना है और लाइक प्रॉफिट लेना है, उसके बाद निकल जाना है, जो कि अभी वन पॉइंट टू टू है। वन पॉइंट सिक्स या वन पॉइंट सेवन पे मैं एग्जिट कर जाऊँगा। This is my strategy. Gala मैंने हंड्रेड डॉलर्स का होल्ड किया था, अभी उसकी वैल्यू सिक्सटी नाइन है। अगेन सैंड बॉक्स भी मैंने हंड्रेड डॉलर्स का होल्ड किया था जिसकी सिक्स सिक्सटी सेवन है, और माना भी मैंने हंड्रेड डॉलर्स का किया था तो सिक्सटी फाइव है। ये सारी की सारी चीज़ें जो मैंने होल्ड करी थी, obviously I took some advice from my friends, और जिसकी वजह से मैंने थोड़ी सी रिसर्च उनके बेसिस पे करी and I got to know चलो ठीक है हंड्रेड डॉलर्स इन तीनों में इन्वेस्ट किए जा सकते हैं। सबसे ज़्यादा मैंने इथीरियम में होल्ड कर रखा है because kind of a little bit stable. Fantom is something which I believe कि हाँ it's gonna go do like जो अच्छा काम करेगा। और सुपर फार्म में मैंने आपको बताया कि तीस से चालीस percent is what I am looking for. इसके अलावा जो लूना है, may be in coming times में लूना के ऊपर और इन्वेस्ट करना चाहूँगा और लूना पे मैं करूँगा भी। तो अभी तक ये स्ट्रैटेजी थी, आ, ये चीज़ें हैं जो चल रही हैं। Cardano is like nothing, it's like doing nothing honestly. Solana is doing good, तो ये अच्छा काम कर रहा है। एवलांच और टेरा हमें देखने को मिलेंगे कि मेरे ख्याल से आगे जाके टाइम में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। एंड कई लोग, specially one of my very good friend, he is saying कि लूना पे ही is so bullish कि he expect around Luna to be at one thousand dollars in next two to three years. आप क्या सोचते हो, आप मुझे बताना। uh, मैं अभी भी स्टडी कर रहा हूँ लूना, uh, लूना के ऊपर ज़्यादा स्टडी कर रहा हूँ मैं कि लूना एग्जैक्टली कैसे काम करेगा एग्जैक्टली और क्या क्या डेवलपमेंट चल रहा है और क्या चीज़ें चल रही हैं। लेकिन लूना की टीम बहुत ज़्यादा एक्टिव है।
तो yeah this is about this crypto video. Again crypto I am like ये जो मैंने पैसे इसके अंदर जो लोड कर रखे हैं, this money is I am hundred percent ready to lose. और मैं हमेशा मतलब ये मान के चलता हूँ कि crypto is that five to ten percent जो आपको हायर रिस्क और हायर रिटर्न की फॉर्म में आ सकता है। लेकिन आई एम नॉट सेइंग कि अभी इसके अंदर कोई इतने अच्छे वर्किंग मॉडल्स आ चुके हैं क्रिप्टो के अंदर कि जिसके ऊपर हम रिलाई कर सकते हैं, but it is the upcoming technology, that's the reason I am investing into it. That's about it. मैं ये नहीं बोल रहा कि this is the only investment, मैं बोलूँगा स्ट्रैटेजी और आउट देयर, बिकॉज हमारे पास स्टॉक मार्केट है, हमारे पास और भी कहीं ऐसी जगह हैं जहाँ पे हम इन्वेस्ट कर सकते हैं रियल टाइम में, जहाँ पे आपको रियल एसेट्स मिलते हैं। दीज आर वर्चुअल एसेट्स, इनकी वैल्यू बिल्डअप हो रही है slowly slowly, Holi Holi, and let's see ये आगे जाके कैसा परफॉर्म करेंगे। So yeah, I'm I'm still learning. I'm very very new. Uh, I, I'm again saying कि I'm uh, uh, like don't believe me in terms of अगर मैं कोई एडवाइस दूँ, this is just for for the fun and entertainment purpose जो मैं वीडियो बना रहा हूँ। I know nothing about crypto and you don't take this advice as a financial advice. Okay guys, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye.